दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये वही छोटी जगह है जहाँ पे मैडम ने सबसे पहले 50 मुर्गे के साथ इस काम की शुरुआत की थी। हालांकि ये इनके घर के पीछे ही है, छोटी सी जगह में है। यहाँ पे मुर्गी आज भी कुछ उपलब्ध है, जैसा कि देख सकते हैं आप।
पश्चिम बंगाल के north 24 pargnas ज़िले के Guma गांव की रहने वाली Tajmeera Bibi आज गांव में रहने वाली महिलाओं के लिए प्रेरणा है। दरअसल दोस्तों, हम ऐसा इसलिए बोल रहे हैं कि आज से तकरीबन चार वर्ष पहले, चार साल पहले Tajmeera Bibi ने अपने घर के पीछे काफ़ी छोटे स्थान में, काफ़ी छोटे जगह के साथ 50 murgi के साथ मुर्गी पालन का काम शुरू किया। लेकिन आज चार वर्ष बाद उनका काम काफ़ी बड़े पैमाने पर वो मुर्गी का पालन कर रही हैं। दरअसल दोस्तों, एक तरफ जहां हम देखते हैं कि गांव की महिलाएं गृहिणी बन के ही रह जाती है, यानी कि घर के कामों में ही, घर के कामों को करते करते ही पूरा दिन अपना व्यतीत कर देती है। लेकिन Tajmeera Bibi एक गृहिणी भी है, एक माँ भी है, उसके साथ साथ एक अच्छा, एक बेहतर किसान पालक भी बन चुकी है। दोस्तों, आज की इस video में हम Tajmeera Bibi की मुर्गी पालन जो कर रही है उसके बारे में दोस्तों हम विस्तार से बातें करने की कोशिश करेंगे और उनके कामों पर भी प्रकाश डालने की कोशिश करेंगे। चलिए दोस्तों, video को शुरू करते हैं और उनसे हम हुई बातचीत पर एक नज़र देखते हैं।
हेलो इंडिया, स्वागत है आप सभी के आपके अपने YouTube channel Apna Bihar में। दोस्तों इस समय हम मौजूद हैं पश्चिम बंगाल के north 24 pargnas के Guma गांव में। दोस्तों जैसे आप, जैसा कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं, यहाँ पे desi murgi का पालन किया जाता है। और दोस्तों सबसे ख़ास और अहम बात यह है कि उस, इस मुर्गी का पालन एक महिला कर रही है जो एक गृहिणी भी है। तो दोस्तों उनके हम ये कहानी जानने की कोशिश करेंगे, उन्होंने कब इस फार्म की शुरुआत की थी। दोस्तों उनकी कहानी काफ़ी रोचक है, तो प्लीज़ आप video में बने रहें। यदि आप दोस्तों मुर्गी पालन करना चाहते हैं या फिर मुर्गी पालन करने की सोच रहे हैं तो प्लीज़ इस video को अंत तक देखिए और महिला के दोस्तों परिश्रम को भी देखने की ज़रूरत है आज की इस video में। चलिए दोस्तों video में, video को शुरू करते हैं, उनसे हम बातें करने की कोशिश करेंगे। मैडम सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पर।
और आपको भी धन्यवाद है, मैं आप इतना दूर से आया मेरा फार्म का वीडियो करने के लिए।
जी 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 दोस्तों मैं आपको बता दूं कि फॉर्म के ऊपर, अ, ब्लू प्लास्टिक लगा हुआ है, जिसकी वजह से दोस्तों वीडियो ब्लूइश हो रहा था, तो प्लीज़ ब्लूइश हो रहा है तो प्लीज़ थोड़ा सा आप इग्नोर कीजिएगा। अ, सबसे पहले मैम अपना परिचय दे दीजिए आप।
आ, मेरा नाम Tajmeera बीबी है।
जी
आ, मेरा घर कोलकाता से माने थोड़ा दूर है, Guma गांव में।
जी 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 मैम आप हमें ये बताइए कि आपने मुर्गी पालन की शुरुआत कब की थी?
चार बरस पहले किया।
चार वर्ष पहले किया था।
हाँ,
कितने मुर्गी के साथ काम शुरू किए थे आप?
50 murgi लेकर काम शुरू किया, छोटा फार्म करके शुरू किया।
जी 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 जी
और उससे जो अंडा माने निकलता है, मुर्गी जो अंडा माने एग माने पड़ते हैं, वो एग से मैं हैचिंग करके आसपास को माने आदमी को एक सौ पचास ऐसे करके करके बच्चा माने देता हूँ उस टाइम।
जी जी हाँ हाँ जी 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 जी। तो लगभग 50 मुर्गी के साथ आपने इस काम की शुरुआत की थी। फ़िलहाल में वर्तमान स्थिति में कितनी मुर्गी के साथ आप काम कर रही हैं?
अभी मेरा फार्म अभी थोड़ा कम है, फार्म में मुर्गी कम है।
जी जी
आ, मैं हैचिंग भी करती है और मेरे मेरे को जो बच्चा हुआ मैं मैंने सेल कर दिया और पाँच सौ पीस था वो मैं मैंने पालन करने के लिए रख दिया।
जी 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 जी। किस किस मुर्गी का आप पालन करती हैं, किस नस्ल की?
मैं सोनाली का करती है, बॉयलर भी करती है, कॉयलर करती है और ज़्यादा सोना सोनाली करती है और उसके बाद मैं देसी करती है, कड़कनाथ करती है।
जी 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 जी। ये जो फार्म में आपका जो मुर्गी है किस नस्ल की मुर्गी है?
ये देसी के बराबर है और सत्तर दिन में एक के जी की वेट आती है।
जी जी जी
तो मैं एक बार ये जी मैंने सोनाली भी करती है, ये एक बार देखने के लिए पाँच सौ पीस को किया जे कि कैसे टाइप आती है मुर्गी का, इसलिए।
जी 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 जी। तो सोनाली मुर्गी का पालन आप मांस के लिए करती हैं या फिर अंडे के लिए, किस मकसद से करती हैं आप?
मैं यहाँ अंडा के लिए करती है और अभी मांस के लिए भी करती है।
जी। दोनों दोनों करती हैं जी। पालन के अलावा, murgi palan के अलावा और कौन कौन सा आप काम करती हैं?
मैं हैचिंग करती है, अंडा हैचिंग करके मैं बच्चा सेल करती है और वो बच्चा मैं सोनाली भी हैचिंग करती है, कड़कनाथ तो बाहर से ले लेता है मैं और डाक का हैचिंग करती है और बच्चा बाहर कर माने निकाल के मैं यहाँ बहुत दूर दूर सेल करती है।
जी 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 जी। यदि कोई भी वर्ष, खासकर हम बंगाल के दर्शक की बात करते हैं, जो लोग बंगाल से देख रहे हैं, तो यदि किसी को चूज़े की ज़रूरत हो तो क्या आप उसको ट्रांसपोर्ट के माध्यम से अवेलेबल करा सकती हैं, उपलब्ध करा सकती हैं?
हाँ, ट्रांसपोर्ट में अवेलेबल कर सकती है।
जी दोस्तों, जैसे कि आपने सुना, मैम ने बताई कि लगभग 50 पीस मुर्गी के साथ इन्होंने घर में इस काम की शुरुआत की थी, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, इनका काम बढ़ता गया। आज तकरीबन दोस्तों ये सोनाली मुर्गी के साथ साथ और ये अन्य तरह की मुर्गियों का भी पालन करती है। मैडम, आप हम ये बताइए कि इस murgi palan में और किस किस तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ता है ताकि जो किसान भाई कर रहे हैं उन्हें उस परेशानियों से बच सके, किस किस तरह की परेशानियाँ आती है murgi palan में?
murgi palan में माने ज़्यादा से ज़्यादा माने रो नहीं आते हैं, रोग नहीं आती है, माने सही तरीका से देखभाल करने से कुछ नहीं होती है।
जी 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 जी
आ, दो टाइम है बचपन में, उस टाइम माने रानी खेत आती है, तो वैक्सीन माने जो आदमी करेगा तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
जी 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 जी। अब बात करते हैं कि फ़िलहाल ठंडी का मौसम चल रहा है, सर्दी का मौसम है, तो ऐसे में मुर्गियों की किस तरह से देखभाल की जा सके ताकि मुर्गियाँ हमारा बच जाए, उन्हें ठंड ना लगे?
हाँ, इस टाइम तो बोर्डिंग सिस्टम अच्छी तरीके से करना पड़ेगा और लाइट भी माने ज़्यादा देना पड़ेगा
जी जी जी
लाइट जन देना पड़ेगा और भी बोर्डिंग का जो नीचे जो आ, होती है हाँ भूसी भूसी होती है काठ का भूसी होती है लकड़ी का वो सब चावल का भूसी वो सब देकर माने मोटा करके आ, देना पड़ेगा।
जी। भूसी जो होती है लकड़ी के। जी जी। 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 जी जी।
तीन इंची करके चार इंची करके देना पड़ेगा।
जी। जी। जी जी। अब हम कुछ व्यक्तिगत बात करते हैं कि इस फार्म को आप अकेले चला रही हैं या इस, इसमें काम करने के लिए किसी वर्कर को भी आप रखी हैं?
ना काम करने के लिए रखती है अभी थोड़ा कम है इसलिए मैं आदमी नहीं है मेरा हस्बैंड और मैं ही संभला माने संभालते हैं।
जी। हम्म। जी जी।
और जो जिस टाइम पूरा फार्म माने भरा हुआ माने भरते हैं उस टाइम में आदमी रखते हैं दो चार आदमी रखते हैं।
जी। हम्म। जी। तो फ़िलहाल अभी मतलब मुर्गी क्यों कम है? थोड़ा सा बता दें दर्शकों को कि मुर्गी की संख्या अभी कम क्यों है, किस वजह से कम है?
मुर्गी का माने पहले तो मैं यहाँ जीविका के लिए ही तो सब आदमी करते हैं तो मैं पहले थोड़ा सा शौक के बराबर माने पालन किया।
जी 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 जी। जी। जी जी।
उसके बाद मैं ये देखा जे जीविका के लिए अच्छी है इसलिए मैं थोड़ा माने पहले जो थोड़ा था उसके बाद मैं ज़्यादा करके शुरू किया।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म जी जी। तो दोस्तों जैसा कि सुना आपने, जीविकोपार्जन के लिए मतलब अपने जीवन सुचारू रूप से चलाने के लिए मैम ने सबसे पहले 50 मुर्गी के साथ काम की शुरुआत काम की शुरुआत की थी और फिलहाल लगभग दोस्तों आज लगभग मुर्गी के पालन, सोनाली मुर्गी के पालन और भी अन्य तरह का पालन भी करती है और साथ ही साथ दोस्तों ये चूजे भी उपलब्ध कराती है। हर तरह की ये इनके पास हैचरी भी उपलब्ध है, डक से लेकर हंस, हर तरह के चूजे दोस्तों इनके पास मिल जाएगी। मैम आप हमें ये बताइए कि इस फार्म की अगर हम डायमेंशन की बात करें, लंबाई चौड़ाई की बात करें, क्या इसकी लंबाई चौड़ाई है?
दस फुट दस फुट लंबा और इधर थर्टी फाइव चौड़ा है।
हाँ। जी। जी दोस्तों जैसा कि आपने सुना, इन्होंने बताया कि 110 फीट लंबा है और चौड़ा तकरीबन 35 फीट है और इसे दोस्तों काफ़ी कम लागत में बनाया गया है। मैं आपको वीडियो जैसा कि देख रहे हैं वीडियो में, इसे बहुत कम लागत के माध्यम से बनाया गया है। इस तरह की फॉर्म भी आप बना सकते हैं, इसमें काफ़ी कम इन्वेस्टमेंट आई होगी। मैडम और आपको आगे क्या प्लानिंग है इस काम में, क्या आगे बढ़ना है कि इसको निरंतर ऐसे ही सुचारू रूप से चलाना है?
हाँ इसके बाद मैं टर्की भी पालन करूँगी।
जी।
टर्की चिक्स भी मेरे पास मिलते हैं सप्ताह में आपको हर सप्ताह में मिल जाएगी।
जी। जी जी।
टर्की चिक्स जो आदमी ऑर्डर करेगी पाँच सौ या पाँच सौ या हज़ार तक ऑर्डर करेगी माने उसको मैं कम रेट में दे सकता हूँ और ऑल इंडिया में ट्रांसफ़र कर सकता हूँ ट्रेन में एयरपोर्ट में आ, सब जगह में दे सकता हूँ।
हम्म, जी। जी। जी जी। जी जी जी।
और टर्की भी पालन करूँगी। टर्की के लिए हाँ हाँ।
टर्की पालन भी भविष्य में आप करना चाहती है जी। तो आप हमें ये बताएं कि ये इस मुर्गी को आपने रखा है मतलब मांस के पर्पज़ से, ठीक है, तो इसका मैक्सिमम वज़न कितना होता है, इसका गोश्त कित, किस रेट से मिलता है, कितने रुपए के जी?
जी। ये रेट सोनाली के बराबर ही रेट है।
जी, सोनाली के बराबर मिलता है।
ज़्यादा दो सौ रुपया एक सौ अस्सी रुपया सोनाली के बराबर।
जी।
तो माने ज़्यादा बढ़ते हैं यार मुर्गी।
जी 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 जी।
ये सत्तर दिन में एक के जी वेट हो जाती है इसलिए।
जी एक दफ़ा फिर बता दें कि ये कौन सा नस्ल का है?
ये मेरे को थर्टी फाइव दिन हुआ थर्टी फाइव या थर्टी सिक्स दिन।
जी। जी।
आ, तो मेरे को ये 600 ग्राम वेट आ गया।
जी, मतलब पैंतीस दिन में अभी फ़िलहाल 600 ग्राम इसका वजन हो चुका है। ये कौन सी नस्ल का फ़िलहाल ये मुर्गियाँ हैं?
देसी की जात है, देसी की एक जात है और सात खुरिया जी देसी बोलती है, सात पूरा देसी बोलते हैं हिंदी में, इधर बंगाल में बोलते हैं सात खुरा देसी।
जी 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 जी। मैम, अब हम बात करते हैं कुछ सावधानियाँ की। बहुत सारे लोग इस काम की शुरुआत कर रहे हैं सोनाली मुर्गी की, लेकिन बहुत तरह की समस्या भी आ रही है। तो आप हमें ये बताइए कि जैसा कि हमने देखा है कि बहुत सारे लोग उन्हें चूजा पर चूजा प्रोवाइड करवाते हैं, लेकिन बाद में जब उनका अंडा निकलता है या फिर जब मांस जब होने लगता है तो जो व्यापारी जो उन्हें चूजा प्रोवाइड करवाते हैं, उपलब्ध करवाते हैं, वो वो अंडा नहीं लेते हैं। तो क्या ऐसा अगर आपके पास से कोई चूजा ले रहा है तो क्या ऐसा कुछ होगा कि उसको आप आश्वासन प्लीज़ दीजिए हमारे दर्शकों को?
हाँ, मेरे पास जो चिक्स लिया मैंने लेता है, मैं बड़ा मुर्गी वो आदमी बोलेंगे जे मेरे को बड़ा होने के बाद सेल करना माने सेल कर, कर देना चाहिए तो मैं सेल कर देता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
और भी अंडा सेल करना चाहिए तो मैं अंडा मैं लेता हूँ या मैं पार्टी देख कर देता हूँ।
जी, मतलब कहने का मतलब दोस्तों ये अंडा खुद भी ले लेती है, तो आप चाहें तो यहाँ से ये माल लेकर इन अंडा दोबारा प्रोवाइड करा सकते हैं। अगर आप सेल कर दे तो और भी बेहतर है।
और ज़्यादा ज़्यादा हो तो मैं हैचिंग के लिए मैं खुद ले लेता है और थोड़ा हो तो मैं दूसरा आदमी के पास दे देता हूँ।
जी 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 जी। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये आपका एक छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा और ये मैडम का काम भी आपको अच्छा लगा। दोस्तों ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि महिलाओं को और हिम्मत मिले, जो लोग गांव में रहकर भी कुछ करना चाहती हो आगे बढ़ सके और कुछ अपना जीविकोपार्जन यानी अपना जीवन यापन कर सके। इसी के साथ दोस्तों वीडियो को ख़त्म करते हैं। जय हिंद, जय भारत।